हर तो है अज मैं आपको फोर्टक्स की ब्लाउस की कटिंग बताने को इन के सिंपल ब्लाउस बोलके पैचाना जाता है और मैं आज तैयर चाहिक किसे का अलग है यह मेरा में इसम एक दम आसन तरीक है आपको आना है यह आना ही है जैसे कि पोर टक्स में पहले क्या क्या जाते हैं अपन श्टेप पर श्टेप जाएगी इससे क्या जाते हैं प्रेंट है चोदा ओके यह अपन चोदा पर लाइन मार देगी यह चोदा साड़े तेरा है इसको चोदा है साड़े तेरा लेंद अपनी प्योर है मतलब कंप्लीट है और इसको आधा ही चोदा ही बढ़ा है यानिका आधा ही सिलाय में जाएगा और एक ही निच्छे जाएगी और पंद्राइज एक ही निच्छे जाने के बस बाकि कुछ नहीं करना है अभी शोल्डर अपनी है साड़े पाच ये 36 का में मेजर्मेंट बता रही हूं साड़े पाच आपको हर मालूम तो वीडियो में होगा ये में एक इतना निच्छे हो तो साड़े पाच होगा यानिके इधर छे होगा कि ओके इन नौ नौ दूना अठ्रा अठ्रा दूना चत्तिस हुआ यानिके नौ नौ में अपना अधा ही और दालेगे लुजिंग के लिए थोड़ा कि ये फोर्टक्स में आधा ही ज्यादा डाना नौ होगा न तो साड़े नो लेना आट होगा बतीच का छाती होगा तो सा साड़े नौ लेना मतला अधा ही जादा लेना इसके अंदर होगा होगा है कि अब ही आभी साड़े नौ लेगे जितना उतना इसको भी हाद ड्रॉ कर देगे सीधी तरह से इसी तरह से और अपना ये और मार्जिंग में अपन देड़ देनी चिंदर बढ़ाएगे देड़ दो इंच आपको जो लगा हो आप बढ़ा सकते हों यहां पर इसको सिंपल ब्लाउज बोलके पैचाना जाता है और फोर्टक्स भी बोलते हैं यह अपना बॉक्स तैयर हो गया है अब यहां अपन थोड़ा पाव अंदर जाएगे इसको क्रॉस में लेगे यानि कि अपना यहां फुगा तैयर होगा नहीं कि यह बहुत मतला है कपड़े पर कटिंग होती है अपन मैं आपको पेपर पर कटिंग करते हूं कि इधर देड़ लेगे एक और यह अंदा से ले ले ना है हल्का सराउंडे दिन है गुल्ड शेप में इसी तरह से अब यह अपना है गला छेए अब यहां आपन धाई रखेगे और यहां दो रखेगे यहां कम आना चेए यहां दो और यहां धाई अब इसको गोला ही दे देगे अभी अपनी योग है अभी देखो में अभी योग अपनी है तीन यहां से गिनना है अपने को यहां से ने गिनने बैक साइड है अपनी योग है तीन और यहां है ढाई आ अधर से अब कभीज का सेंटर निकालेगे पांस के काया होगा ढाई होगा यहां दस्तवबागा चात्तिस का दस्तवबाग वह देखेगे देखित्र में आधा इंग बढ़ा है मैंने इसा डॉट करेंगे और अपना टक्स पॉइंट होगा दस पे कि अब होगा कि दू इंज का टक्स आएगा इसको हलकाल का सपन आधा आधा ही जीदर आधा ही जीदर में शेव देगे कि इसी तरह से यहाँ एक इंच पर जाएगे और यहां डेड़ में करेगे देड़ में इसी लाइन जाएगी और यहां चार में रेगी यहां भी एक में यहां जाएगी और यहां यहां भी देड़ में जाएगी यानि अपना कप पुरा तयार होगा पॉप यानि फुगा के जैसा अब इसकी अपने कटिंग करेगे गए बहुत यानि बहूत आसंद रिकारे दोसे और पांच या दस मिन्ट में इसकी ने कटिंग करेंगे और दोस्टे आएगे इसको कुछ प्राब्लम इसमें होगा तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते में इसमें पेपर कटिंग में आपको में इसका तीप बता होगी अभी आपको समझ में आसान तरीका है जिसमें मुझे कमेंट की ती और प्लीज करके ध्यान देखना उसमें एक दम मतलब देखा ना मैंने किस लगा का पांच मिन में कुछ आदा लगाने होगा यानिके करने के लिए अब इसको काटेंगे अब इसमें भी आपको में बताना लें मैंने डाइरेक क्यों लिया है क्योंकि एदल शॉटकट पद्धत है आसान तरीका है अब इसको पर बीच से काटेंगे दाइरे कपड़े भी हो सकता है अपन मैं आपको पेपर कटिंग की बता है अच्छा नहीं होता आपन फाड़ के फेक सकते हो कपड़ा थोड़ी फाड़ी पीछे का साइड हो गया अब यह अपने आगे का साइड यह निकाल देना है इसी तरह से अपने कटिंग करनी है इसी तरह से अपना गला आगे का छे साड़े छे आपको जो लगा है वेसा आप ले सकते हैं इसमें कोई दिक्कत ही नहीं यह अपना इसा तक्स आएगा पर्दम अच्छी तरह से यह खिलके आएगा उपर और मैं बाई की कटिंग बताने वाली हूं बाई है साड़े पाच में एक इंच बढ़ेगे पाच में एक इंच बढ़ेगे यह निकिक शेग आर्मुल अपना है साड़े नो सववा नो यह आपन तीन धाई जो अपको लगा पूतर सकते तीन मैंने तीन उत्री हूई हूं इसलिए और आगेगा है गोले अपनी साथ सिरी के रेड़ी होके वह साड़े पाच में आएगी साड़े नो का बीच का कितना हुआ चार सववा चार का सका इसको राउंड शेप देगे पैरी जैसा है मैं आपको केसे हाड़ार चीकाने जा रही हूं मतलब आपको आना चीलिए सिंपल में और अच्छी तरह से आना चीलिए आपको मेरा वीडियो अच्छा लगाओ आप मुझे सस्क्राइट और लाइक करना मत भूलियो दोस्तों ऐसे कमेंट में लिखते जो मैं आपकी कमेंट सब पूरी करोगी और आपको इसके श्रीचिंग बता ना लिए धन्यावाद दोस्तों